What's up everyone, welcome back to the channel आज हमारे लिए एक बहुत important दिन है और मुझे उमीद है कि आप लोगोंने कल business studies के दो chapter कर लिए होंगे आज एक chapter और करना है बट वो शाम को करना है उससे पहले अब हमें कुछ time में accountancy थोड़ा सा cover up करना है तो इस वीडियो में हम लोग cover करने वाले हैं financial statements of a company जिसके अंदर हम balance sheet और P&L सीखेंगे one shot तो इस पूरी वीडियो को ध्यान से देखना, सारे notes बना लेना और वीडियो के साथ साथ चीजे learn करने ही कोशिश करना क्योंकि balance sheet का format याद करना पड़ेगा चली चली से शिरू करते हैं और आज का काम आज ही कर लेना exam में बहुत help मिलेगी चलिए let's begin तो देखो सबसे पहले आपको ये समझना है कि हमारे पास part B 20 marks carry करेगा और इसके अंदर आपके पास 4 chapters है जो आपको पढ़ने हैं सबसे पहला जो हमारे पास आता है वो आता है financial statements of companies financial statements of companies दूसरा आता है हमारे पास financial statement analysis तीसरा आता है हमारे पास accounting ratios ratios में याद रखना जो आपके पास genuine ratios है वो तो हैं इस साल तीन ratios और add हुई है वो आपको separately करनी है तो इस पे खास तो और पे ध्यान देना तीन ratios new add हुई है वो करनी है और उसके बाद last आजाएगा आपका cash flow statement तो हम लोगों को ये 4 chapters पढ़ने हैं और हमारा book prepare हो जाएगा तो इस book के अंदर बहुत सारी चीज़े हम पढ़ने वाले financial statements of a company specifically as per schedule 3 हमें financial statements याद रखने है schedule 3 के अनुसार वो मैं अभी बताऊँगा आपको कैसे कैसे है इसके बाद analysis completely theory का chapter है फटा-फट हो जाएगा ये दो chapters हैं जो आपके महनत लेंगे बट इन दोनों का जो base है वो ये है तो पहले basic strong होने जरूरी है एक बार आपका ये हो गया तो आप इन पर आ सकते हो usually हम लोग क्या करते हैं कि इस पर बहुत कम time लगाते है बट इस बार मैं ये चाहता हूँ कि आप लोग सबसे जादा time इसी पर लगाओ क्योंकि आपको balance sheet का पूरा knowledge होना चाहिए कि कौन सी चीज कहा आती है statement of profit and loss का पूरा knowledge होना चाहिए कौन सी चीज कहा आती है तो शुरू करते हैं सबसे पहले में साथ साथ notes बना के चलना पहले तो इसका screenshot ले लो एक बार आपने ये ले लिया तो आपकी चीजे हो जाएंगी done अब सबसे पहले हम बात करते है financial statements की financial statements as per section 2 subsection 40 यह याद करना है आप लोग को section याद करना है यह ठीक है one marker के लिए important है तो financial statements of a companies की हम बात कर रहे हैं आप लोग अभी तक sole proprietor के financials बना चुके हो आप लोग partnership firms के financials बनाना सीख चुके हो वोई capital account, P&L appropriation account, balance sheet अभी हम किसके बारे हम बात करने वाले है financial statements वो भी किसकी? companies की कोई भी company अपनी financials कैसे बनाता है कोई भी company अपने end results कैसे बनाता है financial statements आरता end results कि हमारा पूरे साल में हुआ क्या है वो कौन दिखाता है financial statements दिखाते है तो कोई भी company के अगर मुझे financial statements देखने हो तो वो कैसे बनते हैं भाई? कौन बनाता है? किस तरीके से बनाए जाते हैं? उसका क्या कोई अलग procedure है? तो याद रखेंगे हमारे पास जितने भी financial statements है companies के वो as per companies act बनाए जाएंगे मतलब कि जो भी उसका एक prescribed format है वो companies act में given है और companies act के accordingly बनाए जाएगा companies act के accordingly section 2, subsection 40 के अनुसार ये financial statements बनाए जाएंगे ठीक है? अब इसके बाद financial statements में आता क्या क्या है? financial statements में याद रखेंगे section 2, subsection 40 के accordingly 5 चीज़े आती हैं देखो हम लोग को usually बस दो ही पता होती है बट 5 चीज़े आती है one marker के लिए एक एक चीज़ important है सबसे पहले क्या आता है? सबसे पहले हमारे पास आता है एक balance sheet सबसे पहले जो हम इसमें बनाते हैं वो होता है हमारे पास balance sheet उसके बाद हमारे पास आता है statement of profit and loss statement of profit and loss आ जाएगा उसके बाद financial statements में उसके बाद हमारे पास आता है statement of changes in equity इसके अगर requirement हो यह तब ही बनता है statement of changes in equity उसके बाद हमारे पास आते है cash flow statements और last में हमारे पास आते है explanatory notes तो हमारे पास पास चीजें financial statements of companies में आती है सबसे पहला आपको पता लगया balance sheet फिर statement of profit and loss फिर statement of change in equity cash flow statement और explanatory notes तो पास चीजें हमारे पास financial statements में आएंगी ठीक है अब आपको कुछ चीजें और याद रखनी है कि जो हमारे पास balance sheet है वो बनेगा as part 1 of schedule 3 और pndl बनेगा part 2 of schedule 3 तो हमारे पास balance sheet है वो कैसे बनता है as per part 1 of schedule 3 और जो statement of pndl है वो कैसे बनता है as per part 2 of schedule 3 ठीक है यानि कि companies act में कुछ segments हैं जिसमें ये formats दिये गए हैं और उसी formats के आधार पे आपको चीजें बनानी होंगी ठीक है अब सबसे पहले हम लोग balance sheet को समझने की कोशिश करते हैं कि हमारे पास balance sheet किस तरीके से बनती है अभी तब जो आप balance sheet सीख के आए हो आपको पता होगा कि balance sheet is a statement of wealth balance sheet हमारी wealth दिखाता है wealth की जब मैं बात करता हूँ तो wealth का मतलब होता है हमारे assets और हमारे liabilities balance sheet mainly इनके बारे में बात करता है तो आप अभी तक जो balance sheet पढ़के आए हो वो एक horizontal format की balance sheet पढ़के आए हो और horizontal format का balance sheet कैसा होता है आप इस तरीके से balance sheet बनाते थे यहां पर आप लोग लिखते थे liabilities amount फिर यहां पर आप लोग लिखते थे assets amount अब देखो यह सब ऐसे चल रहा है इधर चल रही है यह नहीं चल रही है पहले liability fair amount fair assets fair amount तो इसको हम लोग बोलता थे horizontal form of balance sheet तो जितने भी firms है partnership firms हो sole proprietorship हो तो यह लोग जो अपनी balance sheet बनाते हैं NGOs हो NPO हो जब इनकी balance sheet बनती है तो यह सब horizontal format बनती है अब companies act ने बोला हम तो companies act हैं हम तो कुछ change करेंगे हम तो अपना format ही बदल देंगे ने का यार format कैसे बदलोगे उन्होंने का अभी तक क्या होता था इधर liability का total ठीक है liabilities में क्या क्या आता है हमारे पास capital फिर non current liabilities current liabilities थीन प्रकार की चीज़े ही तो होती थी capital जो और ने लगाया non current liabilities current liabilities अब हम क्या करते थे assets में यहां पर लिख देंगे और balance sheet को नीचे खीज देंगे यहां पर हम लिखेंगे non current asset यहां पर लिखेंगे current asset और फिर हम यहां पर total लगाएंगे तो यह total और यह total same होना चाहिए तो अब balance sheet कैसे चल पड़ी प्रभू balance sheet अब चल पड़ी ऐसे जो balance sheet ऐसे horizontal चल रही थी वो balance sheet अब vertical चल पड़ी तो जो companies की balance sheet बनती है वो याद रखेंगे किस format पे बनती है vertical form में बनती है ठीक है अब company balance sheet का थोड़ा सा structure आज के इस basic वीडियो में समझने की कोशिश करते हैं इसार company balance sheet का structure क्या होगा तो देखो सबसे पहले आपको major heads के बारे में समझना होगा कि balance sheet दिखती कैसे है तो देखो हम यहाँ पे लिखेंगे particulars फिर हम यहाँ पे लिखेंगे note number note number का क्या मतलब है note number का मतलब है आप particular liability और assets को explain भी तो करोगे एक एक asset में बहुत सारी चीज़े होती है एक एक liability में बहुत सारी liability होती है तो सब कुछ तो यहाँ नहीं लिख पाऊगे तो उनको notes की मदद से छोटे छोटे नीचे schedules बनाएंगे उसकी मदद से show करेंगे ठीक difference आपके comparable होने चाहिए और नहीं होने चाहिए तो वही काम कर रहे है अब दो major head पकड़ लो वही समझाने है मुझे आपको इधर सबसे बड़ा major head आता है equity and liabilities ठीक है और एक आता है यहाँ पर assets सब capital में आ रहा है देखो equity and liability और एक आ गया हमारे पास assets ओके अब यह जो equity and liability ह है यहाँ पर इसका total हो चुका होगा और फिर यहाँ से assets चुरू हो रहे हैं तो यहाँ पर assets का total हो रहा होगा तो यह हमारे पास equity and liability और assets यह हमारे पास पूरे हो गए ठीक है अब equity and liability और assets का क्या मतलब होता है assets तो आप जानते हूं assets में आपकी सारे की सारी properties आपका cash जो भी चीज़ आपको future में benefit देने वाली है वो सब आपके assets होते हैं चाहिए वो land building, plant machinery, furniture, debtor, stock, cash, bank balance सब आपके assets हैं company के भी वही सब assets होते हैं वो सब यहाँ आजाते हैं अब company की भी liabilities होती है liability कितने प्रकार की होती हैं sir liability दो प्रकार की होती है यहाँ पे ध्यान रखना दो प्रकार की कैसे होती है एक तो वो पैसा होता है जो बाहर से borrow करा है किसी friend से loan ले लिया, किसी bank से loan ले लिया, उधार में माल खरीद लिया जिसका पैसा देना है creditor, कोई हमारा और bill payable, इस तर business ने owner से loan लिया क्योंकि honor अलग है और business अलग है company के case में proprietor नहीं होता, company के case में shareholder होता है, पैसा लगाने वाला कौन होता है, shareholder, जिसने company में shares खरीदे है, company का हिस्सा खरीदा है पैसा दे के तो company में जो पैसा लगाने वाला होता है वो shareholder होता है और वो जो पैसा लगाता है उसको हम capital बोलते हैं shareholder ने जो पैसा लगाया उसको हम capital बोलते हैं तो उस particular पैसे को जो shareholder ने लगाया जिसको हम capital बोलते हैं उसी का दूसरा नाम होता है, equity, capital का ही दूसरा नाम क्या होता है, equity, तो यहां से आप समझो, कि हमारे पास यहां पे एक तो capital आने वाला है, और एक outsiders liabilities आने वाली है, sir, outsiders liabilities कौन कौन से होगी, outsider liabilities वही जो भारवाल से लेनी है, अभी बताई मैंने आपको, तो अब equity and liability हमारा major head से पहला, और assets हमारा दूसरा major head है, ठीक है, इसके अंदर अब हमारे पास सबसे पहले आता है, shareholders funds, सबसे पहले हमारे पास क्या आता है, shareholders funds, sir, shareholders funds का क्या मतलब है, shareholders funds का मतलब है कि वो पैसा जो shareholders ने लगाया है, उसको हम क्या बोल देते है, shareholders funds, ठीक है, जो पैसा shareholders ने लगा द दो प्रगार की capital होती है, equity share capital, preference share capital, दोनों आ जाएंगी, shareholders funds में ही कुछ savings आ जाती है, savings कैसी, savings जो आपने पैसा जोड़ के रखावा है, उसको हम savings बोलते हैं, ठीक है, उसके बाद shareholders funds में ही कुछ और तरीके की items आती है, वो मैं अभी आपको detail में balance sheet discuss करूँगा, तो पहले shareholders funds आते हैं, फिर हमारे पार आती है, यहाँ पर non-current liabilities, non-current liabilities and then we have current liabilities, सर अब इसको कैसे हम define करें कि कौन सी liability non-current liability है, और कौन सी liability current liability है, तो इसको समझने के लिए concept समझना होगा, उस concept को हम लोग बोलते हैं, operating cycle, सर अभी तक तो हम यह बढ़ते आये थे कि जो 12 महीने क अंदर-अंदर पे होगी वो current liability, और जो 12 महीने के बाद पे हुई वो non-current liability क्या वो गलत था, वो गलत नहीं था, वो भी ठीक है, लेकिन अब आप थोड़ा सा और mature हो चुके हो, अब थोड़ा और detail में accounts को जानते हो, तो आपको थोड़ा और अलग नजरिये से accounts को पढ़ना होगा, तो हम लोग क्या पढ़ रहे हैं अब, operating cycle के बारे में पढ़ने वाले हैं, सर होता क्या है operating cycle, आओ मैं आपको समझाता हूँ कि operating cycle होता क्या है, सबसे पहले ये पकड़ो, कि आपके पास सबसे पहला criteria तो 12 महीने वाला criteria होता है, 12 मॉन्स वाला criteria होता है, ठीक है, कि अंदर payment कर दिया ना, जैसे सबस्क्राइटर है, क्राइटर का पैसा देना है, आपने 8 महीने में दे दिया, 9 महीने में दे दिया, तो वो operating cycle, oh sorry, 12 मंस के अंदर अंदर आ गया, उसको मैं current liability बोल दूँगा, लेकिन कई बार ऐसा होता है, कि आप 12 महीने के बाद payment कर रहे हो, 13 महीने में, 14 महीने में, तो पहले हम directly उसको non current liability बोल देते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं करना, अब ऐसा क्यों नहीं करना, क्योंकि आपके सामने एक नया concept आ गया है, जिसको हम operating cycle बोलते है, sir operating cycle है क्या, देखो कभी भी आप business करते हो, तो business की शुरुआर पैसे से होती है, आप पैसा लगाना शुरू करोगे, माल खरीदोगे, बनाओगे, बेचोगे, फिर उधार में बेचोगे तो पैसा वापिस भी आएगा, तो पैसा लगना शुरू हो जाता है, उस पैसा लगने से पैसा वापिस आने का time period है, उसको हम operating cycle बोलते हैं, पैसा लगना शुरू हुआ, वहाँ से घूम के जो पैसा वापिस आ गया उसको हम क्या बोलते हैं operating cycle तो what is operating cycle पैसा लगने से लेके पैसा वापिस आने तक का time period operating cycle है अब ये business to business अलग-अलग हो सकता है कुछ business इसमें बहुत छोटा operating cycle होता है 2-4 दिन का, 10 दिन का, 15 दिन का कुछ businesses में महीनों का होता है कुछ businesses में सालों का होता है तो आप पहले 12 महीना चेक करोगे 12 महीने के बाद आप एक condition और चेक करोगे वो क्या है हमारे पास operating cycle अब सर इसको example की मदद से समझाओ देखो मैं आपको example की मदद से समझाता हूँ example के तौर पे हम ले लेते हैं payment period और इधर ले लेता हूँ मैं operating cycle ठीक है एक, दो, तीन, चार, पाच examples ले लेंगे हम इस table से आपको समझाने की कोशिश करते सबसे पहले मैंने देखा कि कोई ऐसी liability है जिसका payment period आठ महीने आ रहा है अब इसका payment period आठ महीने आ गया तो चेक करो क्या यह 12 महीने के अंदर अंदर हो गया हाँ सर, 12 महीने के अंदर हो गया, खतम बात जैसे ही यह 12 महीने के अंदर अंदर हुआ यह current liability हो गया, अब इसका operating cycle चाहे कितना भी हो, कोई फरक नी बढ़ता हूँ अगर 12 महीने के अंदर हो गया तो हो current liability है, tension लेनी ही नहीं ठीक है, दूसरा आया सर यह 13 महीने में payment हो रहा है 13 मंस में हो रहा है क्या सर यह 12 महीने के अंदर हो गया नहीं 12 में तो हुआ नहीं तो अब इसको non current मत लिख देना अब आप इसकी operating cycle चेक करो इसकी operating cycle कितनी है फिर हमने operating cycle चेक करी कि operating cycle तो 12 महीने की थी क्या यह 12 के अंदर हुआ अंसर आ रहा है no तो दोनों ही condition नहीं हुई ना तो 12 में हो रहा और ना ही operating cycle में हो रहा तो यह क्या बन गया non current liability बन गया तो इस तरीके से आपको फटा फट से चीज़े करती जानी है ठीक है चलो बगला देखते हैं सबोस यहां पे payment हुआ 14 महीने में क्या यह 12 महीने के अंदर अंदर हो गया नहीं 12 महीने के अंदर तो नहीं हुआ क्या यह operating cycle में हो गया मैंने चेक करा इसका operating cycle 15 महीने का था यह exam में given होगा अगर होगा तो 15 महीने का था क्या यह इसके अंदर हो गया yes operating cycle के अंदर हो गया न तो यह भी current liability है अब देखो 14 months 12 से जादा है लेकिन इसकी operating cycle बड़ी है भाई operating cycle एक business cycle के अंदर-अंदर हो गया है तो यह current liability है अच आव यह 15 months और operating cycle 18 महीने की है तो हमने चेक करा क्या यह 12 के अंदर हो गया no क्या यह operating cycle के अंदर हो गया yes तो यह भी हमारी current liability अब देखते हैं payment 15 महीने में हुआ operating cycle इसकी 8 महीने की है क्या ये 12 महीने के अंदर अंदर हो गया नहीं क्या ये operating cycle के अंदर अंदर हो गया नहीं तो ये non current liability तो यानि पहली चीज तो आप ये check करो क्या 12 महीने के अंदर हो रहा है 12 के अंदर हो गया तो operating cycle को ignore कर दो बिल्कुल ignore कर दो अगर ये बारा महीने के अंदर-अंदर हो गया ना जैसे ये बजये कि बारा महीने के अंदर-अदर तो operating cycle से मतलब भी नहीं है सिदा-सिदा current liability लेकिन अगर बारा में नहीं हो रहा तो operating cycle चेक कर लो ठीक है, आप मुझे आपको Homework में बताना है payment period operating cycle चार एक्जैम्पल से दहूं मैं आप लोग को बारा महीने, तेरा महीने ग्यारा महीने, आठ महीने सोला महीने, चौदा महीने 15 महीने, 18 महीने तो मुझे आपको चारो का बताना है फर्स, सेगंड, थर्ड, फॉर्थ कि कौन सा करेंट लाइबिल्टि है कौन सा current liability नहीं है बस check करना क्या वो क्या वो 12 महीने के अंदर पे हो गया अगर answer आ रहा है yes तो सीदा सीदा उसको current liability डाल दो अगर answer आ रहा है no तो अभी कुछ decide मत करो अब check करो operating cycle check करो operating cycle फिर check करो क्या वो operating cycle में पे हो गया क्या वो operating cycle में पे हो गया अगर हाँ तो current liability अगर ना तो non current liability यह सीदा सीदा system है इस system का याद रखना इसकी को जुरुत नहीं है straightforward यह एक chart देख लेना क्या वो 12 महीने के अंदर पे हो गया अगर हो गया तो current liability नहीं हो आ तो operating cycle चक करो operating cycle में पे हो गया यह तो current liability नहीं तो non current liability ठीक है ऐसे हमारे पास non current liability और current liability आ जाते हैं similarly ऐसे ही non current assets और current assets ऐसे ही non current assets और current assets बस फरक क्या होता है यह आपको pay करने वाले होते हैं और यहां आपको benefits मिलते हैं तो अगर benefits बारा महीने के अंदर-अंदर मिल गए current assets बारा महीने के बाहर जा रहा है तो operating cycle चेक करो operating cycle के अंदर आ गया current assets operating cycle के बाहर गया तो non current assets तो यह एक basic चीज है जो मैंने आपको आज major head सिखाए shareholder fund non current current non current assets current assets तो इसको detail में देखो आज एक बार यह मुझे homework में आपको बताना है ओके और अब हम company का balance sheet समझने की कोशिश करते हैं कि यह company का balance sheet vertical format में कैसा दिखना चाहिए सबसे पहले तो यह चीज अपने mind में set रखो कि company का balance sheet as per companies act 2013 prescribed format में बनेगा और वो format नहां पर दिया है part 1 of schedule 3 तो companies act के basic provisions आपको याद होने चाहिए अब balance sheet कैसा बनता है देखो name of the company balance sheet उसके बाद चार आपके major headings आते हैं इसके अंदर सबसे पहला particulars then you have note number इसके बाद you have current year के figures and then you have previous year के figures तो figures के लिए यह space खाली है बट major 4 आपके headings होने चाहिए particulars, note number, current year और previous year यह मैंने आपको last class में भी बता दिया था अब जब हम liability side से शुरू करते हैं तो liability में आपका जो major head है वो है equity and liabilities equity and liabilities में equity आपका honors का पैसा हो गया liability आपके outsiders जिनको आपने पैसा आप देना है सबसे पहला जो major head आता है वो आता है shareholders funds shareholders funds में आपकी तीन चीज़े आएंगी सबसे पहले share capital share capital का मतलब जितने भी लोगों ने आपके shares खरीदे वे हैं जो भी आपके shareholders हैं तो shareholders का पैसा share capital में आएगा अब share capital में दो प्रकार की shares होते हैं एक होते हैं हमारे equity shares और एक होते हैं आपके preference shares तो equity और preference shares दोनों ही इसके अंदर आजाएगी आपकी share capital में उसके बाद जितने भी company के पास reserves हैं चाहिए वो general reserve हो, workman compensation reserve हो कोई contingency reserve हो और उसके साथ profit and loss का balance जो current year का profit आया है या loss आया है वो सारा का सारा आपको reserves and surplus में reflect करेगा security premium reserve हो कोई भी reserve, कोई भी profit and loss का balance वो सब यहाँ पे reflect करेगा तो share capital, profit का balance उसके बाद तीसरी चीज़ आती है money received again share warrants अब ये share warrant क्या है share warrant एक ऐसा document है जो फिलहाल तो share नहीं है but किसी future की specified date पे वो shares में convert हो सकता है like suppose आपने company में पैसा invest करने की सोची but shares अभी available नहीं है तो company की तरफ से आपको warrant issue करा जाएगा कि warrant आज तो share नहीं है but किसी specific future date पे आप इसको shares में convert कर सकते हो तो ये जब shares में convert होगा तो इसी share capital में reflect करेगा but अभी being share नहीं है तो इसका अलग head है कि money received again share warrants but इससे आपसे question नहीं पूछा जाएगा आपको जो major याद रखना है shareholders funds में वो share capital और reserves and surplus ही है उसके बाद हम लोग देखते हैं हमारा share application money pending allotment application money pending allotment का मतलब ये होता है कि आपको shareholder से पैसा आ गया है और अभी आपने shares allot नहीं करें है मतलब application तो आ गया but अभी shares allot नहीं हुए in between आपका balance sheet date आ गया तो आप balance sheet बनाओगे उस पैसे को कहीं न कहीं तो दिखाओगे तो share capital में ना लिखके एक अलग head बनाया जिसको लिखा गया share application money pending allotment इससे भी आपको exam में कोई question पूछा नहीं जाएगा तो अब अभी तक आपको shareholders funds share capital reserves and surplus major ये तयार करना है now let's move towards the next heading जो अगला head है वो है हमारा non current liabilities non current liabilities मैंने आप लोगों को last class में बताया था कि non current liabilities वो liabilities है जो या तो 12 महीने के बाद payout हो रही है और operating cycle के बाहर payout हो रही है अब operating cycle may be 15 महीने का हो may be 16 months का हो may be 18 months का हो उसके लिए previous वाला वीडियो जरूर चेक करना तो operating cycle एक बहुत important criteria बन जाता है जब 12 महीना cross हो जाता है उस scenario में यहाँ पे 4 चीजे हैं अगर आपको इसको याद करना है तो इसका memory technique है DOL यहाँ से 4 चीजे deferred tax liability, other long term liability, long term provisions, long term borrowings तो हमारे पास जब हम liabilities की बात करते हैं तो 4 चीजे आ जाती है DOL, deferred tax liability, other long term liabilities, long term provisions, long term borrowings let's start with long term borrowings long term borrowings के साथ अगर हम शुरुआत करे तो borrowings का मतलब आपने borrow करा है पैसा हो सकता है bank loan हो हो सकता है public से लिया हो तो उसको debenture बोल देते हैं debenture भी यहाँ पे आ जाएगा हो सकता है bond zone तो इस तरीके का कोई भी नाम लिखावा है bank loan लिखावा है, bond लिखावा है, debenture लिखावा है आ रहा है defer tax liabilities, defer tax liabilities ऐसा ही आपको एक है defer tax assets में वेलेगा, इसमें आपको ये चीज समझनी है कि हमारे पास accounting income और taxable income दो अलग-अलग चीज़े हो जाती है, accounting income और taxable income दो अलग-अलग चीज़े हो जाती है, जब हम accounts बनाते हैं तो accounting में कुछ अलग provisions है बट जो हमें tax pay करना होता है वो pay करना होता है as per income tax act, तो accounting income और taxable income में difference हो जाता है, उस difference आने की वज़े से कई बार जब companies अपना tax pay करती हैं तो कुछ tax उनका pay करना रहे जाता है, क्योंकि आपने जो tax pay करा, वो accounting के अनुसार, आपके अनुसार करा, बट होना चाहिए था taxable income के accordingly, तो कई बार आपकी कुछ liabilities pay ओनी रह जाती हैं, जो आप in future pay out करते हो, तो अगर वो liability आ रही है due to difference between accounting income and taxable income, कि आपने pay कर दिया कम, होना चाहिए था जादा, तो अब जो tax क liability खड़ी हो गई, उसको हम defer tax liability बोलते हैं, similarly, अगर आपने tax जादा pay कर दिया, होना चाहिए था कम, तो वहाँ पे defer tax asset खड़ा हो जाता है, तो कभी भी accounting income and taxable income के बीच में difference आएगा, वहाँ अगर tax कम pay हुआ, जादा pay करना था, तो जो आएगा word उसको बोलोगे defer tax liability, जादा पे कर दिया, कम पे करना था, तो defer tax asset, इस पे भी आपसे question नहीं पूछा जाएगा, तो ये भी आपको बस heading पता होना चाहिए, question इस पे से नहीं पूछा जाएगा, अच्छा जी, इसके बाद हमारे पास long term borrowing हो गया, defer tax liability हो गया, other long term liabilities, ये important है, exam point of view से इसको चाहदान इंड अधर long term liabilities का क्या मतलब होता है, कि हमारे पास और कौन-कौन सी liabilities है, जो ना तो borrowings है, ना defer tax है, और कौन सी liabilities है, जो long term में pay करनी है, इसमें हम लोग mainly premium याद रहना, हम premium की बात करते है, premium payable on redemption of debenture, जब भी आप debentures को pay करोगे, debenture मतलब जो public से loan लियावा है, जब भी जादा पे pay करते हैं, हम लोग, जादा पे मतलब जितना लिया है, उससे extra pay करते हैं, उसको हम premium बोलते हैं, suppose मैं 100 रुपे का loan ले रहा हूं, और मैं आपको बोल रहा हूं कि मैं 120 पे करूंगा, तो 20 extra pay कर रहा हूं उसको हम premium बोलते हैं, तो वो जो premium है, redemption of debenture में, उस premium की payment को हम लोग other long term liability में show करते हैं, similarly premium payable on redemption of preference shares, अगर आप preference shares buyback कर रहे हो, पेमिंट कर रहे हो, और extra pay कर रहे हो, तो उस पे आने वाला premium भी आपका other long term liabilities में आ जाता है, next is long term provisions, long term provisions क्या है, long term provisions वो provisions हैं, जो company बनाएगी अपने long term expenses के लिए, जैसे provision for gratitude, provision for PF, provision for employee benefit, provision for earned leave, इस तरीके के provisions हैं, जो कई सालों के बाद pay करने होते हैं, 5 साल बाद, 4 साल बाद, 10 साल बाद, वो पैसा देना है, उसका provision बना रहे हैं, तो वो सारे long term provisions में आ जाते हैं, जो हर साल provision बनाने हैं, every year provision बनाने हैं, जैसे provision for depreciation, provision for taxation, इस तरीके के provisions, वो सब short term provisions म आएंगे तो यहां पे हमारे पास 4 head हैं डॉल में deferred tax liability, other long term liability, long term borrowings and long term provisions, current liabilities में हमारे पास होता है Toss, Toss में सबसे पहले trade payable, trade payable वो है जो हमारे creditors जिनने हमने उधार में माल खरीदा है, उनका पैसा देना है, bills payable, तो trade payable में दो चीज़े आती हैं हमारे पास creditors and bills payable, ठीक है, short term borrowings, जो आपने short term के लिए पैसा borrow करा है, कहां से borrow करा है, वो bank overdraft हो सकता है, short term के लिए आपका bank overdraft हो सकता है, या आपने कोई और short term का कोई loan लिया है, तो वो सब short term borrowings में आ जाता है, तो short term borrowings, एक साल से कम वाली आपकी borrowings, उसके बाद trade payable, creditors and bill payable, short term provisions मैंने जो short term के लिए provision मना रहे हो, आपने बहुत सारे provisions पढ़े है, provision for doubtful debts, taxation, provision for depreciation, यह सब short term है, उसके बाद other current liabilities, यह exam point of view से बहुत important है, इसका आपको ध्यान रखना है कि other current liabilities में क्या क्या आ जाता है, other current liabilities में सबसे पहले, आपकी जो matured debentures है, matured debentures का मतलब यह होता है, कि अ Suppose मैंने 10 साल के लिए loan लिया, तो 9 साल तक वो मेरा loan long term borrowings में reflect करेगा, 9 years तक, बट जिस year में वो pay होना है, last year में, अब उसमें 1 साल से कम time period बच गया न, तो वो जो हमारी maturities of current year है, वो हम हमेशा other current liabilities में show करते हैं, यह आपके exam point of view से बहुत important है, और exam में आपसे जरूर charities हैं, like कोई loan 15 साल का था, 14 साल निकल चुके हैं, last year में हम आ गए हैं, तो last year में वो कहां reflect होगा, वो यहाँ पे other current liabilities में दिखाया जाएगा, इसके बाद आप ले सकते हो कोई भी outstanding expense, interest accrued and due, interest accrued and not due, वो सारी चीज़ें भी हमारे पास यहाँ पे other current liabilities में आ जाती हैं, तो and current liabilities, आप सबसे पहले इसका screenshot लेके इसको copy कर लो and then we'll move forward towards asset, अब हम लोग continue करते हैं and let's move towards asset sites, asset sites में अगर हम चलें तो asset में भी आपका पूरा इसी तरीके से दो heads में divided है, एक तरफ हमारे आजाते हैं non current assets और एक आजाते हैं current assets, अगर हम बात करें non current assets की तो वो सभी assets, वो जादा में मिलने वाला है, आपकी land, आपका furniture, आपका machine, आपका plant, आपका building, हर चीज जो आपको long term में benefit देगी वो सब आपके non current assets हैं और वो सभी assets जो आपको short term में benefits देंगे, आपका cash, आपका bank balance, आपका debtor, bills receivable, ये हर तरीके का asset जो short term में benefit देगा वो आपके current assets में जाएं fixed asset वो asset है जो usually जल्दी से move नहीं करता है, आपको देखने को नहीं मिलेगा, आप उसको feel कर सकते हो, touch कर सकते हो, अपनी eyes से देख सकते हो, बट वो इस तरीके का asset है जो बहुत जादा move नहीं करेगा, जैसे आपका land, building, plant, furniture, इस तरीके की चीज़ें, ये सब आपकी fixed assets में आ tangible assets, tangible कौन से होती हैं, जिसको आप देख सकते हो, touch कर सकते हो, आप उनको benefits ले सकते हो, ये सब tangible है, कुछ आपके assets ऐसे होते हैं, जो intangible होते हैं, exam point of view से, intangible is much more important, क्योंकि आप लोग के basics इतने strong हो जाते हैं, कि आपको land, building पता है, कहाँ पे आता है, intangible में कई बार number कटते हैं, क्योंकि intangible में आपको goodwill, patent, copyright, trademark के इलावा कुछ पता ही नहीं होता, तो intangible में हमारे goodwill, patent, trademark, copyright तो है ही, उसके साथ-साथ कुछ और भी होते हैं, जैसे computer softwares, computer softwares हैं, हमारी app है, हमारे लिए एक intangible asset है, क्यों intangible asset है, क्योंकि उसकी मदद से हम लोग काम कर रहे हैं हमारे को benefit rise हो रहा है, बढ़ हम उसको touch नहीं कर सकते हैं, सिर्फ feel कर सकते हैं, तो वो एक intangible asset है, similarly, must heads is very important, must heads क्या होता है, जो titles होते हैं, जैसे आपके area में कोई बहुत popular newspaper है, Times of India ले लो example के तौर पे, तो Times of India उनका एक major heading है, वो heading से बिखता है, उनके लिए वो एक intangible asset है Similarly, इसी तरीके से, आपके titles, recipes, formulas, वो सब आपके intangible assets होते हैं, तो यह याद रहे, अब goodwill, आपको पता ही है, किसी भी business की probability की old customer will resort to old place, आपका कोई old customer है और आपकी दुखान पर दुबारा आ रहा है, दुबारा तब ही आएगा अगर आपकी goodwill होगी, जिसकी goodwill नहीं है, उ patent किसी भी particular experiment का हो सकता है, patent कोई भी नए formula का हो सकता है, trademark, usually symbols की हम बात करते हैं, तो उसमें trademark, wordmark होता है, copyrights, copyrights आपके written materials के होते हैं, जैसे आपने books copyright करा लिया, आपने कोई नया article लिखा, वो copyright करा लिया, तो यह basically चारों में difference होता है, इसके बाद अगर आपका कोई asset है, जो अभी under construction है, अभी आपका asset बन रहा है, अभी वो ready नहीं है, तो आप उसको tangible asset में तो नहीं लिखोगे, भले ही tangible है बट अभी ready तो नहीं है, अभी आपको वो इतना benefit नहीं दे रहा है, तो उसके लिए अलग head है, capital work in progress, तो जब वो बनके तयार हो जाएगा, तो वो tangible assets में चल हो जाएगा, तो tangible में आएगा, जब तक नहीं हुआ, तब तक capital work in progress, similarly अगर कोई intangible asset अभी बन रहा है, ready नहीं हुआ, उसमें time लग रहा है, ready हो रहा है दीर दीर, तो उसको हम लोग बोलते है, intangible asset under development, जब हो जाएगा, तो intangible assets में चला जाएगा, तो अगर कोई tangible asset अभी progress में है, capital work in progress, intangible asset अभी progress में है, तो intangible asset under development, उसके बाद आपके बाद आते हैं, non-current investments, अगर आपने कहीं पर invest करा है, long term के लिए, long term के लिए अगर आपने invest करा, तो वो आपके non-current investments में आ जाता है, अब याद रखना, non-current investments दो प्रकार की होती है, एक होती है, हमारे पास trade investment trade investment और एक होती है, other investment, trade investment क्या होता है, trade investment होता है, जो आपने अपने business के benefit के लिए कोई investment करी है, एक business honor ने कोई दूसरा business खरीद लिया, investment करा, अपने खुद के benefit के लिए करा, तो वो सब trade investments में आ जाता है, अगर आपने normally वैसे ही कोई equity में, debentures में, कुई से security में invest कर दिया है long term के लिए, तो वो other investments में आ जाता है, उसके बाद deferred tax assets, यह मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, this is also a difference, this arises due to the difference between taxable income and accounting income, दोनों में difference होता है, तो यह arise होता है, दोनों में difference है, और आपको लग रहा है कि यार, ज्यादा tax pay कर दिया, benefit हमे मिलेगा इस से, तो वो deferred tax asset में आ जाता है, ठीक है, उसके बाद long term loans and advances, long term loans and advances का मतलब है कि आपने long term के लिए loan दिये हुए है, long term borrowings में आपने पैसा borrow कर आवा था, यहाँ पे loan दिया वा है आपने, तो इसको हम क्या बोलते है, long term loans and advances, उसके बाद हमारे पास आ जाता है other non current assets, other non current assets में आप लोग यह मान सकते हो कि कोई ऐसा BR है, कोई ऐसा bill receivable है, जिसका maturity after 12 months हो रहा है, BR maturity after 12 months, ऐसा कोई BR है, ऐसा कोई unamortized expense है, जो भी आपने अपनी books में reflect नहीं करा है, वो सारी चीजें आपके पास other non current assets में आ जाती है, इसको याद कैसे करना है, तो आपको याद रहेगा, फिर आप लोग याद कर लो, NIDLO, NDLO, इस तरीके से कुछ system बना के याद कर सकते हैं हम लोग, ठीक है, तो सबसे पहले आपके पास shareholders funds आ गया, shareholders funds में share capital, reserves and surplus, money received against share warrants, उसके बात share application, money pending allotment, then you have non current liability, जिसमें doll, refer tax liability, other long term liabilities, long term borrowings, long term provisions, फिर आपके पास current liability आ गया, जि उसके बाद assets आ गया, assets में आप लोग non current assets, non current assets में सबसे पहले fixed assets, जिसमें tangible, intangible, capital working progress, intangible assets, under development, then non current investments, फिर DLO, NDLO, D deferred tax assets, उसके बाद L से आपका long term loans and advances, और O से आपका other non current assets, फिर हमारे पास current assets आ जाते हैं, current assets को याद करने का memory technique है TISCO, Tis-C-C-O, इसको में क्या आजाता है, आपके पास सबसे पहले T की अगर में बात करूँ तो trade receivables, trade receivables में आपके mainly BR, bill receivable, जो आपके तीन महीने के अंदर इनकर जिंसे पैसा लेना है, plus आपके debtors, debtors को हौन है जिनको आपने माल बेचा भाए, वो आपके debtors है, जिन से पैस करना है तो हमारे पास यहां पर bea and debtors इसमें आ जाते हैं then we have inventories inventory वाला part is very important from exam point of view साथान इंडिया inventory में आपकी 6 चीजे आ जाती है inventory में आपका raw material फिर work in progress उसके बाद finished goods raw material work in progress finished goods उसके बाद आपका loose tools याद रखना loose tools then we have stores and then we have spares तो छे चीज़े हमारे पास आजाती है raw material, work in progress, finished goods, उसके बाद loose tools, stores and spares, तो यह सब आपका inventory में आजाता है, तो टिसको में trade receivables, inventory, उसके बाद S से आपका short term loans and advances, अगर आपने कोई loan short term के लिए तो वो आपका short term loans and advances में आता है, long term के लिए तो long term loans and advances, short term के लिए तो short term loans and advances, उसके बाद C cash and cash equivalents, cash और cash के जैसी चीज़ें, जैसे cash, जैसे bank balance, similarly कोई marketable security है, वो सब इसके अंदर आजाती है, तो यह cash and cash equivalents का पार्ट हो जाता है हमारे पास, उसके बाद current investments तो आप जानती हो, current investments यानि कि वो investments इसका maturity period less than 12 months है, short term के लिए आपने पैसा invest करावा है, तो वो current investments में आता है, और last बचता है हमारे पास other current assets, other current assets में क्या होता है, कोई income received in advance है, नहीं income received in advance तो आपकी library में चली आएगी, other current में आएगा prepaid, आपने कोई advance में पैसा pay करा है, prepaid expenses हो गए आपके, और income में मैं बोल सकता हूँ, unearned, unearned income का मतलब आपने कमा ली, लेकिन अभी तक receive नहीं हुई, वो भी आपकी ये सारी के सारी other current assets में चले आता है, तो other current assets में आपके पास ये सारी चीजें reflect करने लगेगी, तो I hope आपको assets में जो problem है, वो यहां से पूरी balance sheet हो जाती है, मैंने आपको पूरी balance sheet के tricks भी बता दिये, पूरी balance sheet के examples भी बता दिये, तो हमारा financial statements में balance sheet वाला part खतम हो चुका है, इसके बाद we'll move forward towards profit and loss वाला part, अब आपने statement of wealth तो समझ लिया, यानि कि एक balance sheet तो आपने समझ लिया, statement of financial position भी हम लोग बोलते हैं, कि कौन-कौन से assets, कौन-कौन से liabilities, कहां-कहां पे आते हैं, वो सब आपने समझा, आज क्या हम statement of profitability के बारे में बात कर ले, तो जब भी profits की बात होगी, तो सबसे important statement जो आता है, वो आता है statement of profit and loss, यहाँ पे trading pndl नहीं है, यहाँ पे statement of profit and loss है, वो सभी चीज़े जो trading pndl में आती थी, यहाँ पे इस particular statement में आएगी, तो statement of profit and loss को समझने की कोशिश करते हैं, but before that कुछ चोटी- चीज़े, जैसे, balance sheet का format कहां prescribed था, part 1 of schedule 3, pndl का format कहां पे prescribed है, part 2 of schedule 3, तो यह कुछ चीज़े, one markers के लिए, छोटी-छोटी आपको पता होने ही चाहिए, तो part 1 and part 2 of schedule 3, इसको हम बोलते है, statement of profit and loss, ठीक है, अब इसके बाद हमारे पास यहाँ पे क्या-क्या चीज़े आती है देखो, जो statement of profit and loss है, इसका एक basic format वो ही है, particulars, note number, current year, previous year, तो particular note number और comparability के लिए, current year, previous year, दो साल के figures हमें चाहिए होते हैं, moving forward, हमारे पास जो basic format की शुरुआत होती है, वो होती है, revenue from operations से, revenue from operations, यानि वो पैसा जो आपके पास आएगा from your operations, from your main activities, from your sale, तो यहाँ पे revenue from operations, basically हमारे पास क्या होता है, sales minus sales return, यानि कि आपकी net sales, इसमें आ जाती है, revenue from operation, company के point of view से, एक आम organization के लिए sales का काम करती है, तो sales minus sales return को ही हम लोग revenue from operations बोलते हैं, इसके बाद एक चीज़ याद रखना, specifically, अब like suppose मेरा कपड़े का business है, अब मैं क्या करता हूँ, कपड़ा बेशता हूँ, उसकी sale होती है, उसको revenue from operation में दिखाता हूँ, मेरा जो कपड़ा ह है, वो कुछ बड़े-बड़े karts में pack हो के आता है, बड़े-बड़े boxes में pack हो के आता है, जिसको हम karts बोल देते हैं, उन boxes को मैं इकटा करता रहता हूँ, करता रहता हूँ, और last में मैं क्या करता हूँ, उसको बेश देता हूँ, उस box को बेच के भी पैसा कमाता हूँ, क् इसको हम क्या बोलते हैं? Sale of Scrap Sale of Scrap Scrap समझते हो जो आप कबाड के दाम में कोई चीज बेच रहे हो कूडा में बेच रहे हो आप कोई चीज तो business से related कोई ऐसी चीज आपको exam में सीधा Sale of Scrap लिखाएगा तो याद रखना Sale of Scrap is also a part of revenue from operations तो revenue from operations में main चीज है Sale of Goods, Sale of Services minus returns अगर कोई है और Sale of Scrap यह याद रखना ठीक है? इसके इलावा business में कोई भी income हो रही है rental income, commission received interest received, कोई भी other income हो रही है कोई bad debts recovered किसी भी प्रकार की income हो रही है तो वो सब आपकी other incomes में आ जाती है क्योंकि businesses में बहुत सारी other incomes भी हो सकती है सिर्फ business से तो नहीं होती लोगोंने multiple source of income बनाये होते है तो जो उनका major source से होने वाली income है उसको तो revenue from operation जो business से हो नहीं है और जो other incomes है interest received, commission received, rent received कोई और income, business से अलग उसको आप other income में लिखोगे तो यहाँ पर बात हो रही है कमाई की तो आपने sale कर ही पैसा कमाया other income से भी पैसा कमाया इसको जोड़ दो तो बन जाता है total revenue यह one plus two कर दो total revenue बन जाएगा suppose आपके पास मैं यहीं पर लिख देता हूँ sale है 10 lakh की other income हो गया 2 lakh का तो हम बोल देंगे की total revenue कितना आ गया जी total revenue आ गया 12 lakh की organization में जो inflow है वो 12 lakh रुपे का है अब उधार में भी हो सकती है तो आप यह मान लो की total revenue है बस 12 lakh रुपे का ठीक है now let's talk about expenses खर्चों की बात करते हैं sir खर्चे कितने हैं खर्चों को लिख लेते हैं A, B, C D, E, F, G तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 आपके खर्चे हैं जो आपको format का part समझ के learn करने हैं आपको पता होना चाहिए कौन सा खर्चा क्या होता है अब देखो सबसे पहला खर्चा कौन सा होता है सबसे पहला खर्चा होता है जो आपने माल बेचा है उसको खरीदा भी तो होगा या फिर उसको बनाया भी तो होगा अगर मैं एक manufacturer हूँ तो पहले मैं समान बनाऊंगा बाद में बेचूंगा पहले उसको बनाने में मेरे पैसे लगेंगे बाद में मैं बेचके पैसा कमाऊंगा तो जो माल बेचा, उसका cost, जिसको आप class 11 में cost of goods sold भी बोलते थे, वो खर्चा भी तो सबसे पहला main खर्चा होता है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, यहाँ पे cost of material consumed, यहाँ पे हम लोग ले लेते हैं cost of material consumed, जो material आपने consume कर लिया, उसका कितना खर्चा आया, इसको calculate करने क एक formula होता है, जिसको हम बोलते हैं, opening stock, या opening inventory कुछ भी बोल सकते हो, opening stock, plus net purchases, minus closing stock, तो यह आप से calculate भी करवा सकता है, तो cost of material consumed आपको याद रखना है, opening stock, plus net purchases, minus closing stock, इस बात का याद रहे है, कि अगर cost of material consumed आप से पूछ ले कि कैसे निकलेगा, तो यह formula पता होना चाहिए, ठ ठीक है, उसके बाद आपने अगर कोई माल खरीदा है, बेचने के लिए, यह तो बनाया था, फिर खरीदते भी तो हो, like suppose मेरी bakery है, तो कुछ तो biscuits में बना हुआ, biscuits में बनाने में खर्चा आएगा, उसमें raw material भी लगेगा, है ना, सारी चीज़े लगेंगी, और कुछ मैं ब खरीदा बेचने के लिए, उसको हम यहां पे ले लेते हैं, खिक है, उसके बाद आता है हमारे पास change in inventory, next is change in inventory, अब change in inventory में बच्चे, inventory में तीन चीज़े आप हमेशा याद रखना, कौन-कौन से तीन चीज़े हैं, सबसे पहले हमारे पास, जो यहां पे आता है, वो आता ह देखो, material तो यहां आगया, सही, work in progress, finished goods, stock in trade, तीन चीज़े यहां पे आपको याद रखनी है, कौन-कौन से तीन चीज़ों की inventory देखनी है, work in progress, finished goods, और stock in trade, तो तीन चीज़ों का हमेशा याद रखना, work in progress, finished goods, stock in trade, और calculate कैसे होता है change in inventory, opening stock minus closing stock, यह change in inventory find out करने का formula है, opening stock minus closing stock, अब यहां पे, क्योंकि मैं economics भी आप लोग को कराता हूँ, तो मैं आपको बता रहा हूँ कि don't get confused, economics में यह closing stock minus opening stock होता है change in stock, जब आप eco बढ़ते हो, तो economics में यही formula closing minus opening चलता है change in stock में, but accounts में ऐसा नहीं चलेगा, accounts में क्या चलना है, opening minus closing, इस बात का याद रखना ह हमारे पास अगर change in stock निकालना हो तो यह, तो आपके पास कौन-कौन से खर्चे आ गए, सबसे पहले तो material का, cost of material consumed, उसके बाद purchase of stock in trade, and then we have change in inventory, तीन खर्चे आ चुके हैं, ठीक है, तो सबसे पहला, material कितना consume हो गया, stock in trade, कितना माल खरीदा, inventory कितना है आपके पास, फिर employee benefit expenses, चौथे नंबर पे employees के खर्चे, सभी खर्चे employees के, wages, salaries, employees को आपने कोई और पैसा दिया, वो सब employee benefit expenses में आ जाता है, वहाँ पे अलग-अलग करते हैं, wages अलग, salary अलग, यहाँ ऐसा कुछ नहीं है, सब employee benefit expenses में डालोगी, ठीक है, इसके बाद finance cost, सर, finance cost में क्या आता है, य borrowing cost, तो एक तो interest याद रखना और एक borrowing cost याद रखना, अब एक जो सबसे बड़ा confusion जिसमें बच्चों के number करते हैं, वो आता है, हमारे पास, आप यह समझ लो, bank charges, yes, bank charges, सीधा exam में पूछता है कि bank charges कहाँ पे आएगा, अब बच्चे bank को relate करते हैं, finance के साथ, तो सीधा उसको finance cost में डाल देते हैं, तो यह मत करके आना, number कर जाएंगे रच्चे, specifically यहाँ पे note कर लेना, bank charges is a part of other expenses, bank charges किसका पार्ट है, other expenses का पार्ट है, बिटाजी, bank charges इसमें नहीं आता, इसमें सिर्फ interest और borrowing cost, ठीक है, जैसे file charges वगएरा, उसके बाद depreciation and amortization, अगला खर्चा होता है depreciation, कोई भी fix asset हो, वो depreciate होता है, tangible, अगर intangible है, तो उसको हम amortization बोलते हैं, जैसे goodwill को हम depreciation नहीं बोलते हैं, amortization बोलते हैं, तो fix assets, tangible के लिए depreciation, intangible के लिए amortization, तो हमारे पास यहाँ पे, depreciation, amortization दोनों आ जाते हैं, ठीक है, इसके बा खर्चे आपके other expenses में आ जाएंगे, printing, stationary, telephone, audit fees, दुनिया बर का खर्चा, सब other expenses में डालो, ठीक है, तो खर्चे कौन कौन से हुए, सबसे पहले cost of material consumed, हमारे material के लिए, यह आपको निकालना आना चाहिए, opening stock, plus purchases, minus closing stock, फिर इसके बाद आपने क्या लिया, purchase of stock and trade, जो माल खरी के बेजना था, उसके बाद 30 चीज, change in inventory, change in inventory के बाद आपने employees की बाद करी, employees benefit expenses, फिर हमने interest, boring cost, finance की बाद करी, finance cost, उसके बाद depreciation, amortization, and last में other expenses में सारे खर्चे, अब अगर मैं इन सब खर्चों को जोड़ दू, इन सभी खर्चों का sum कर दू, let's suppose यह सभी खर्चे आए, म यह ले लिए, 12,00,000 में से अगर 6,00,000 का खर्चा हो गया, तो मेरा profit कितना बना, 6,00,000 रूबे बन गए, अगर 12,00,000 में से 6,00,000 का खर्चा हो गया, हमें क्या करना है, total revenue में से total expenses minus कर देने, total revenue minus total expense कर रहा, तो जो बचा, उसको बोलते है, profit before tax, उसको क्या बोलोगे, profit before tax, उ वो हम tax लगा देंगे तो इस particular profit पर tax लगता है suppose मैंने आपको figures लिये थे यहाँ पे हमने total revenue 12,000,000 ले लिया था और यह सब खर्चे आपने 6,000,000 के ले लिये थे तो 12,000,000-6,000,000 बचे अब suppose 50% का tax है 50% तो इस 6,000,000 पर लगेगा tax 6,000,000 पर 50% 3,000,000 का tax लग गया profit after tax बचा 3,000,000 यह आप रखोगे ठीक है तो profit before tax, फिर tax, फिर profit after tax आपका answer गरेक्ट है जी तो इस इस आओ आपका पूरा का पूरा profit and loss statement बनता है जो आपको format screenshot लो I hope आपको समझ में भी आ गया होगा और इसमें चीजें clear भी हो गई होगी Thank you so much everyone आज के लिए इतना ही कुछ और issue आता है तो comment में बदाओ जल्दी sort करेंगे Thank you so much